Next question, question says a particle moving along x-axis has acceleration f at uh, time t given by f is equal to f naught 1 minus t by capital T, where f naught and t are constants. Uh, उसके बाद दिया हुआ है a particle at t is equal to 0 at 0 velocity in the time interval between t is equal to 0 and instance when f is equal to 0, particle velocity कितनी होएगी? और चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं, दे रखे हैं। नाउ सवाल सुनने में और पढ़ने में बहुत ही क्रिप्टिक मुश्किल लगता है, पर है नहीं, ध्यान दीजिएगा। तो सबसे पहले तो यहाँ है अपने को acceleration जो है, अच्छा acceleration के लिए यहाँ पे ए यू यूज़ नहीं किया, यहाँ पे acceleration के लिए एफ यूज़ किया है, श्योर मर्जी है, इट्स अ सिंबल, ठीक है। सो अपना acceleration जो है एफ उसको दिया हुआ है हमें F naught one minus T by capital T, ये अपना acceleration यहाँ पे दे रखा है। और साथ के साथ ये भी दिया हुआ है कि अपने को दिया है कि particle t is equal to zero पे आपकी ज़ीरो velocity है। सो अगर एट हम लिख दें t is equal to zero, आपकी जो velocity है वो ज़ीरो दे रखी है, है ना, ये अपने को यहाँ पे गिवन है। और हमें ये बताना है जब आपका from t is equal to zero to f equal to zero, ये इसके लिए जो भी टाइम होएगा इसकी वैल्यू अपने को निकालनी है। अपने को बताना है velocity ऑफ पार्टिकल क्या होएगी, ये सवाल है अपना। Now F F equal to zero के लिए हमें टाइम निकालना पड़ेगा। सो फॉर हम ऐसा लिखेंगे for f equal to zero, इसकी वैल्यू हमने लिख दी है implies F naught one minus T by T equal to zero. Now F naught आपका नॉन जीरो कांस्टेंट है, तो इसका मतलब ये वाला पार्ट जीरो होएगा, which implies one minus T by T equal to zero, which implies T की वैल्यू कैपिटल टी आ गई। अब हमें बताना है कि from t is equal to zero and t is equal to आपका कैपिटल टी, इसके बीच में आपकी velocity कितनी होगी। नाउ यहाँ पे acceleration दे रखा है, velocity बतानी है तो अपने को इंटीग्रेट करना पड़ेगा। ये बात अपने को पता है, acceleration को हम लिखते हैं dv by D T और इसकी वैल्यू ये हो जाएगी F naught one minus T by T, और इसकी वजह से हम कह सकते हैं d v will be equal to F naught one minus T by T, ये कैपिटल टी है, मल्टीप्लाइड बाय डी टी। अब दोनों तरफ सांप का साइन लगा के हम इंटीग्रेट कर देंगे, आपकी velocity आ जाएगी। नाउ यहाँ पे जो आपकी velocity की वैल्यू आएगी उसको आप लिखेंगे ज़ीरो से वी एस, जो भी हमें वैल्यू बतानी है वो, और यहाँ टाइम की लिमिट हम डालेंगे ज़ीरो से कैपिटल टी, बिकॉज टाइम यहाँ पे ज़ीरो से कैपिटल टी जा रहा है। बस ये इंटीग्रेशन का सवाल हो गया। सो आपकी जो वी एस की वैल्यू आई, वी एस, वो हो जाएगा आपका एफ नॉट, कांस्टेंट है तो इंटीग्रेशन के बाहर रहेगा, और ये इसका जब हम इंटीग्रेट करेंगे तो अंदर वैल्यू बनेगी t minus T square by capital T, value आप जीरो से कैपिटल टी रखेंगे, ठीक है। तो इसकी जब वैल्यू लिखेंगे, आ, एक मिनट कुछ गड़बड़ तो नहीं, हाँ यहाँ गड़बड़ कर दिया हमने, टू मिस कर दिया। टी बाई डी टी का इसका integration T square by two आएगा, तो ये वैल्यू हो जाएगी। सो ये हो गया एफ नॉट, अंदर जब टी रखेंगे कैपिटल टी तो आया capital T minus T square by two T, और ज़ीरो रखेंगे तो सब ज़ीरो हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू हो गई एफ नॉट, अंदर बचेगा आ, ये टी से टी कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा टी बाई टू यानी कि टी बाई टू। तो आपका फाइनल आंसर आ गया V S is half F naught T, ये आपकी वैल्यू हो जाएगी। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number C half F naught T would be the right answer.